आज ये दूसरा ब्लंडर करने जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल करके, और शायद इलेक्शन कमीशन को पता ही नहीं है वो बोल क्या रहे हैं। मैं कश्मीरी एक हूं, कलकत्ता में बैठा हूं तीन महीने या चार महीने के लिए, क्या मैं वहां की आ, ये क्या कहते हैं सदस्य लू सदस्यता लूंगा वहां का, वहां का नागरिक बनूंगा, टेम्परेरी नागरिक, तीन महीने रहूंगा या छह महीने रहूंगा और मैं मैं वहां वोट डालूंगा, मेरे यहां के वोट का क्या होगा? इसी तरह मेरे भाइयों, आप अगर कह रहे हैं जी हमको 20 लाख लोग लाने हैं यहाँ, 25 लाख लोग ला, लाने हैं यहाँ पर जो डोमिसाइल उन्हें अप्लाई किया हुआ है या टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन उनकी यहाँ पर होगी, तो जो ये मेरे लोग मैक्सिमम इसमें बिहार से ताल्लुक़ रखते हैं, तो ये तो फिर हमारे नीतीश जी को और अपने ये तेजस्वी जी को सोचना पड़ेगा कि भाई तुम्हारे कहीं वो 25 लाख वोट खा तो नहीं रहे यहाँ कश्मीर में, क्योंकि वोट आदमी एक ही जगह डाल सकता है, दो दो जगह कहां से आप वोट डालेंगे? ये मैटर है, it it has to be to be viewed legally also. और अब दूसरा टारगेट हमारी लेबर फोर्स। सो जो भी अगर कोई हमला हमारे किसी लेबर भाई पर यहां पर होता है, हालांकि कश्मीरी हर किसी लेबर को यहां पर अपनी पलकों पे बिठाता है, अपने घर में उसको जगह देता है, कोई भी उसकी तरफ बंदूक नहीं उठा सकता है। तो ये सोचने समझने वाली बात है पूरी कंट्री को। वो अब कश्मीर को लेकर हमारे जो ये यहां जो हमारी लेबर फोर्स है बाहर से आती है और मैक्सिमम इसमें 90 परसेंट बिहार से होती है, ये आप टारगेट बनाने की कोशिश कर रहे हैं इनको, अफसोस है। और इसलिए ये अच्छी बात हुई है। और हमारी तरफ से डॉक्टर फारूक साहब ने ऑल पार्टी मीट बुलाई है मंडे को, इस पर बाज़ाब्ता तौर डिस्कशन होगा, थ्रेडबेयर डिस्कशन होगा, और हमें उम्मीद है कि जो हम वहां फैसला लेंगे वो यूनानिमस होगा for the betterment of Kashmir, for the betterment of our tourist here, for the betterment of our our labour force.